दोस्तों नमस्कार, मैं जितेंद्र कुमार। तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि Alice blue ब्रोकिंग फॉर्म के नए एप्लीकेशन Ant mobi 2.0 application से कैसे आप डीमेट में fund add कर सकते हैं, चाहे वो यूपीआई के माध्यम से हो या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से हो, तो कैसे ऐड कर सकते हैं और कैसे उसको फंड को withdraw कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने एप्लीकेशन पे जाना है। सिंपल सा यहाँ पे आपको अपना यूज़र आईडी और आपका एम पिन डालना है। जैसे ही आप अपना पासवर्ड डालेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बाद सबसे नीचे आप देखेंगे वॉच लिस्ट, ऑर्डर और डैशबोर्ड का ऑप्शन दिखेगा। आपको डैशबोर्ड वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल सा फंड वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक तो मिलेगा आपको डिपॉजिट और दूसरा withdraw. अभी हमारा फंड इसमें ज़ीरो ज़ीरो है, इसलिए आपका फंड ज़ीरो ज़ीरो दिखा रहा है। ओके, तो हम क्या करेंगे, सिंपल सा डिपॉजिट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। सबसे ऊपर अमाउंट डालेंगे, जितना भी मुझे अमाउंट डालना है। आप देखेंगे आपका जो भी बैंक लिंक होगा डीमेट से वही बैंक आ जाएगा यहाँ पे। इसके बाद आप यहाँ पे सेगमेंट सेलेक्ट कर लेंगे, जिसे मुझे डेरिवेटिव में डालना है फंड। इसके बाद आप अपना यूपीआई आईडी डालिएगा। ध्यान रहे कि जो बैंक ऐड है आपका डीमेट से, उसी बैंक का यूपीआई आईडी आप यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। और उसी आईडी से ही आपको क्या करना पड़ेगा, अपना पैसा fund add करना पड़ेगा। अगर ऐसा नहीं होता है तो क्या होगा, आपका फंड फंस जाएगा, ठीक है। फिर आपको नया बैंक देना पड़ेगा। बैंक की पूरी, जिस बैंक से आपने फंड डाला है उस बैंक की डिटेल आपको देनी पड़ेगी। आप, आप अपने एग्जीक्यूटिव को देंगे या फिर कस्टमर सपोर्ट में देंगे, तब जाके वो नया बैंक इसमें ऐड करेंगे और तब जाके फिर फंड आपका ऐड हो पाएगा। तो इसलिए गलती ना करें, सबसे पहले आप ज़रूर चेक करें। यूपीआई आईडी डालने के बाद सिंपल से आप क्या करेंगे, प्रोसीड वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपको जिस माध्यम से आपको पेमेंट करना है उस माध्यम से इजली आप कर पाएंगे। ओके, उसी तरह से अगर नेट बैंकिंग में, नेट बैंकिंग से करना है तो सिंपल से यहाँ पे नेट बैंकिंग में सेलेक्ट करेंगे और प्रोसीड ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह कुछ इस तरह से विंडो आपकी ओपन हो जाएगी। इसके बाद क्या होगा कि आपका एक नेट बैंकिंग वाला पेज ओपन होगा, वहाँ पे अपना आईडी और पासवर्ड आप डालें और इसके बाद आप क्या करें, फंड डिपॉजिट कर लें। जैसे ही आप फंड डिपॉजिट करेंगे पाँच से दस मिनट के अंदर आपको यहाँ पे जो जहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो दिख रहा है वो फंड ऑटोमेटिक ही क्या हो जाएगा, आ, शो होने लगेगा, ठीक है। उसी अगर आपको अपने डीमेट से fund withdraw करना है तो सिंपल सा आपको withdraw वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। आप देखेंगे कि सबसे नीचे यहाँ पे टाइमिंग बताया गया है कि कब आप क्या कर सकते हैं, withdraw fund कर सकते हैं। जैसे N S C and M C X, if the pay out is done before eight A M amount will be credited to your bank account the same working day. कहने का मतलब ये है कि अगर सुबह आठ बजे से आठ बजे से पहले अगर आप पे आउट का पे आउट डालते हैं अपना फंड का, तो सेम डे या तो साढ़े ग्यारह बजे के बाद आपके डीमैट अकाउंट में फंड आ जाएगा, या तो फिर साढ़े ग्यारह बजे या फिर छः बजे, मतलब साढ़े ग्यारह से लेके छः बजे के अंदर आपके डी बैंक अकाउंट में पैसा आपका क्रेडिट हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सेगमेंट सेलेक्ट करेंगे, जिस भी सेगमेंट से आपको पैसा निकालना है। जैसे मुझे कमोडिटीज़ निकालना है, यहाँ पे अपना अमाउंट डालेंगे सिंपल सा। इसके बाद क्या करेंगे, आ, सिंपल सा withdraw नाउ में क्लिक कर देंगे। जैसे ही withdraw नाउ में क्लिक कर देंगे आपका आ, यहाँ पे प्रोसेसिंग हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप पे इन और पे आउट की प्रोसेस कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।